हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग, कैसे चल रही पढ़ाई सबकी? एकदम बढ़िया, मजेदार। So my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, JR Tutorial में। सो, जैसा कि आपको पता है, we have completed the sound chapter. Sound हम लोग ने कंप्लीट कर दिया है, मतलब ऑलमोस्ट हम लोग ने 14 में से 12 चैप्टर 11th के खत्म कर दिए हैं। खाली लास्ट दो चैप्टर बचे हुए हैं। थर्टींथ चैप्टर है तुम्हारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव और फोर्टींथ चैप्टर है तुम्हारा सेमीकंडक्टर, और बहुत जल्द हम ये दोनों चैप्टर भी खत्म कर देंगे। मतलब बेसिकली तुम्हारे एग्जाम आते आते हमारा पूरा फिजिक्स का पोर्शन खत्म हो जाएगा। ओके, सो आज हम लोग बात करने वाले हैं thirteen chapter which is nothing but electromagnetic wave. Okay, अब देखने जाओ तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बहुत बेहतरीन टॉपिक है, बहुत बेहतरीन कंसेप्ट है, अगर समझना है तो बहुत मजेदार कंसेप्ट है। बस बेसिकली ये है कि शायद तक मैं उतना अच्छे से एग्जीक्यूट ना कर पाऊं, ओके, क्योंकि ये बहुत ही डिटेल टॉपिक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बोला ना तो तुमको फील आना चाहिए, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बोला तो तुमको इमेजिन करने आना चाहिए। तो मैं पूरी ट्राई करूंगा कि तुमको अच्छे से इमेजिन करा सकूं, तुमको अच्छे से चीजें डिलीवर करा सकूं, क्योंकि बहुत मजेदार, बहुत इंटरेस्टिंग है। मेरे को बहुत पर्सनली पसंद है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पढ़ाना। ओके, थोड़ा क्वांटम का कहानी है, क्वांटम फिजिक्स में थोड़ा घुसना पड़ता है, बट बहुत मजेदार टॉपिक है ये, याद रखना। ओके, चलो तो स्टार्ट करें टॉपिक। बुक और पेन उठा लो, अपन आज स्टार्ट करने वाले हैं that is electromagnetic wave and communication. Okay, अब बेसिकली ये जो चैप्टर है वो दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक है तुम्हारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का पार्ट और एक है तुम्हारा कम्युनिकेशन का पार्ट। ओके, तो अपन क्या करेंगे, इस पे ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं बनाएंगे क्योंकि ये थ्योरी टॉपिक है, अपन खाली कंसेप्ट समझेंगे। ओके, सो अपन एक वीडियो बना लेते हैं that is nothing but electromagnetic wave का, और एक और मैं वीडियो बना दूंगा जिसमें पूरा का पूरा communication system आ जाएगा। तो दो हम लोग ट्राई करेंगे कि दो वीडियो में इस टॉपिक को पूरा का पूरा एलिमिनेट कर दे, पूरा का पूरा खत्म कर दे। ओके, चलो तो स्टार्ट करते हैं electromagnetic wave, EM wave. Okay, देखो जब ईएम वेव की बात आती है ना तो कहीं ना कहीं कुछ साइंटिस्ट हैं, यहां पे मैंने जो लिखा हुआ है इनकी बात जरूर आती है। उनमें से सबसे पहले हैं हेनरिच हर्ट्ज। ओके, हम लोग ने इनका नाम सुना रहेगा, इनका नाम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए भी बहुत फेमस है। अगर जब तुम ट्वेल्थ में जाओगे, there is a chapter called dual nature, तो वहां पे भी नाम है इनका हेनरिच हर्ट्ज करके। ओके, एक और बहुत बेहतरीन नाम है, पर्सनली मुझे क्यों पसंद है, because ये एक इंडियन नेम है, that is nothing but, सब लोग ने सुना होगा, that is nothing but sir Jagdish Chandra Bose. Okay, तुम लोगों ने कहीं ना कहीं इनका नाम सुना होगा आइंस्टाइन बोस कंस्ट्रेंट में। ओके, सो ये बहुत बड़े साइंटिस्ट है, बट हालांकि इनका जो रिसर्च है वो उतना ज्यादा पॉपुलर नहीं हो पाया, इसलिए इनका नाम ज्यादा नहीं आके पाया, लेकिन इनका जो कंसेप्ट है वो बहुत बड़ा रोल करता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को आगे ले जाने में। उसके बाद है मैक्रोनी सर। ओके, ये एक इटालियन साइंटिस्ट है, इनका भी एक रोल है। सबसे बड़ा जो रोल है ओके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव समझने का वो है जेम्स मैक्सवेल। ओके, बहुत बड़ा नाम है जेम्स मैक्सवेल। इन्होंने कहानी दी, इन्होंने सारा का सारा चीज क्लियर किया, इन्होंने डिटेलिंग दी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के बारे में। ओके, तो हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव समझने वाले हैं इनके ही इक्वेशन से।
सो, भाई यहां पे चार इक्वेशन लिखे हुए हैं जो कि हम लोग ने ऑलरेडी पढ़ लिए हैं। इसमें से दो पढ़ लिए हैं, दो पढ़ना बाकी है। हम लोग ने गॉस लॉ फॉर इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ लिया है, that is nothing but integration of sum of dot product of electric field and area vector is बराबर होता है, इक्वल्स टू होता है ratio of total charge enclosed by क्या है, परमिटिविटी ऑफ वैक्यूम। ये चीजें हम लोग ने पढ़ ली इलेक्ट्रोस्टैटिक में। हम लोग ने गॉस लॉ मैग्नेटिज्म में भी पढ़ लिया कि भाई अगर हम लोग इंटीग्रेशन डॉट प्रोडक्ट देखें किसका, मैग्नेटिक फील्ड और एरिया वेक्टर का, तो वो जीरो होगा। एक एनक्लोज्ड सरफेस में मैग्नेटिक फील्ड का समेशन क्या होता है, जीरो होता है। ये भी कहानी हम लोग ने देख ली। आगे जब हम ट्वेल्थ में जाएंगे तो हम फैराडे लॉ और एम्पियर लॉ देखेंगे, ये भी दो आ, अलग कहानी है। ओके, फैराडे लॉ की कहानी और एम्पियर लॉ की कहानी है। अब क्या हुआ, ये चारों के चारों लॉ को उन्होंने स्टडी किया, किसने, मैक्सवेल सर ने, और उन्होंने एक कंबाइन इक्वेशन दिया and this equation represent the equation of the magnetic wave. Okay, मतलब अगर कोई भी वेव, कोई भी वेव अगर ये इक्वेशन को फॉलो कर रहा है तो that wave become a electromagnetic wave. And what is that equation? That is nothing but integration of dot product of magnetic field and length is equals to the mu times sum of mu times of I plus product of epsilon naught mu naught d phi by dt, where d phi is nothing but a electric flux. ये पूरा का पूरा इक्वेशन है, that is nothing but a Maxwell equation, और बहुत फेमस इक्वेशन है जो कि यूज होता है किसके लिए, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के लिए। मतलब अगर कोई वेव है वो अगर ये इक्वेशन को फॉलो कर रहा है तो डेफिनेटली वो क्या बनेगा, वो एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बनेगा। ओके, तो हम ज्यादा इक्वेशन के बारे में डिस्कस नहीं करने वाले। अगेन मैंने बताया कि ये इक्वेशन कहां से आया, हमारे समझ के परे है। ओके, ये भाई इक्वेशन कहां से डिराइव हुआ, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन है, उसके लिए हमको क्वांटम फिजिक्स अच्छे से आना चाहिए, उसके लिए हमारे पास वेव कंसेप्ट अच्छे से क्लियर होना चाहिए, तब जाके ये कहानी हमको अच्छे से क्लियर होगी, जो कि ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन में हमारा होता है। यहां पे हम बेसिक चीजें सीखेंगे और मैं ट्राई करूंगा कि मैं अपना पूरा आउटपुट दे सकूं तुमको, जो भी मुझे पता है वो सारा चीज तुमको समझा सकूं। ओके, सो स्टार्ट करते हैं मैक्सवेल की कहानी से, स्टार्ट करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव समझने से। So what is electromagnetic wave? तो according to the Maxwell, Maxwell ने क्या बोला था कि अगर कोई एक्सेलरेटेड पार्टिकल है, चार्ज पार्टिकल है, एक्सेलरेटेड अगर कोई चार्ज पार्टिकल है तो every accelerated charge particle emit a electromagnetic wave और electromagnetic radiation. Okay, every every charged accelerated accelerated particle emit, every charged accelerated particle emit electromagnetic Magnetic wave, या फिर इसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। मतलब अगर कहीं पे भी चार्ज पार्टिकल है और उसके पास एक्सेलरेशन है तो वो एक एनर्जी एमिट करेगा and that energy in terms of electromagnetic wave, that energy in terms of electromagnetic wave. अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव अलग नहीं है, ना ही ये इलेक्ट्रिक पार्ट है ना ही ये, अ, मैग्नेटिक पार्ट है, भाई ये दोनों का कंबाइंड इफेक्ट है। ओके, मतलब यहां पे क्या हुआ, देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को कैसे डिफाइन करते हैं भाई, इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोपोगेट हो रहा है, तुमको दिख रहा है ये जो येलो से है ये इलेक्ट्रिक फील्ड है और जो ग्रीन से है ये मैग्नेटिक फील्ड है। ये दोनों के दोनों फील्ड परपेंडिकुलर प्रोपोगेट करते हैं। मतलब कैसे भाई, मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे प्रोपोगेट कर रहा है, ऐसे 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 ऐसे, ये इलेक्ट्रिक फील्ड का प्रोपोगेशन है। मैग्नेटिक फील्ड ऐसे प्रोपोगेट कर रहा है, ऐसे, ये इलेक्ट्रिक फील्ड, ये मैग्नेटिक फील्ड, ये इलेक्ट्रिक फील्ड, ये मैग्नेटिक फील्ड। अब ये इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे ऐसे प्रोपोगेट करके आगे जा रहा है, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे ऐसे प्रोपोगेट करके आगे जा रहा है, यस और नो। तो ये दोनों एक दूसरे से परपेंडिकुलर है और इनका प्रोपोगेशन इन दोनों से परपेंडिकुलर है। मतलब मान लो कि ये मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड है और ये मेरा मैग्नेटिक फील्ड है, ये दोनों के दोनों ऐसे वाइब्रेट हो रहे हैं, ये ऐसे वाइब्रेट हो रहा है, ये ऐसे, और ये जा कहां रहे हैं, ये जा रहे हैं आगे, कहां जा रहे हैं, ये आगे जा रहे हैं। Okay, so Z is the direction of the electromagnetic wave, Z is the direction of the electromagnetic wave. भाई एक्स किसका रिप्रेजेंट कर रहा है, एक्स रिप्रेजेंट कर रहा है vibration of electric field. Y क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, वाई रिप्रेजेंट कर रहा है वाइब्रेशन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। और ये दोनों कंबाइनली वाइब्रेट होके सेम फेज में रहते हैं, ये ये दोनों कंबाइनली वाइब्रेट होके किस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, वाई डायरेक्शन, जेड डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। इस तरह ये प्रोपोगेट होते हैं। यहां पे क्या होता है, देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ऐसा वेव है कि जिसको कोई मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं है। ओके भाई, अगर कोई मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं है तो जाहिर सी बात है ये यहां पे वाइब्रेट क्या कर रहा है। ओके, क्योंकि अगर तुम वेव देखोगे, इसके पहले साउंड वेव देखोगे तो साउंड वेव में हम लोग ने डिस्कशन किया है कि भाई मीडियम में जो पार्टिकल होते हैं वो वाइब्रेट करते हैं और उनके वाइब्रेशन की वजह से क्या होता है, एनर्जी ट्रांसमिट होती है। तो यहां पे तो ये वैक्यूम में भी वाइब्रेट कर रहे हैं, ये वैक्यूम में भी ट्रैवल कर रहे हैं। अब वैक्यूम में कोई पार्टिकल तो एग्जिस्ट नहीं कर रहा। अब अगर कोई पार्टिकल एग्जिस्ट नहीं कर रहा तो यहां पे वाइब्रेशन किस चीज का हो रहा है, तो यहां पे वाइब्रेशन होता है फील्ड का। मतलब ये बेसिकली इलेक्ट्रिक फील्ड वाइब्रेट कर रहे हैं और ये बेसिकली मैग्नेटिक फील्ड वाइब्रेट कर रहे हैं। ओके, मतलब ये मेरा, ये जो है ये इलेक्ट्रिक फील्ड है और ये जो है ये तुम्हारा मैग्नेटिक फील्ड है, ये तुम्हारा मैग्नेटिक फील्ड है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये मैग्नेटिक फील्ड है। ओके, और ये दोनों वाइब्रेट करते हैं और जेड डायरेक्शन में ट्रैवल करते हैं। This is nothing but a propagation of electromagnetic wave, और इस तरह प्रोड्यूस होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। क्लियर, बात समझ आ गया? मतलब अगर कोई चार्ज पार्टिकल है और वो एक्सेलरेटेड है तो वह हमेशा प्रोड्यूस करेगा क्या, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। ये कहानी किसने दी थी? ये कहानी दी थी सर जेम्स मैक्सवेल ने। क्लियर, बात समझ में आ गई? ओके, अब कुछ प्रॉपर्टीज हैं भाई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के बारे में, कुछ प्रॉपर्टीज हैं, वो एक एक करके हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या होता है।
तो लेट अस स्टार्ट। भाई हम लोग देखने जाए तो सबसे पहला प्रॉपर्टी, पहला प्रॉपर्टी क्या है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, जो मैग्नेटिक फील्ड है और जो उनका डायरेक्शन है, प्रोपोगेशन का जो डायरेक्शन है, वो तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर रहेंगे एक साथ। Okay, electric field, magnetic field and the direction of propagation, direction of propagation, propagation. Okay, electric field, magnetic field and direction of propagation, ये तीनों के तीनों क्या रहेंगे, म्यूचुअली परपेंडिकुलर रहेंगे। All three are mutually perpendicular, okay, perpendicular रहेंगे, तीनों क्या रहेंगे, म्यूचुअली परपेंडिकुलर रहेंगे। ये पहली कहानी। सेकंड, भाई इनका जो डायरेक्शन होगा, direction is given by the vector product of E and B, मतलब it is a vector product of electric field and magnetic field. Okay, और ये ऐसे वेव हैं जो कोई भी मीडियम में ट्रैवल कर सकते हैं, डजंट मैटर वो सॉलिड है, डजंट मैटर वो लिक्विड है, डजंट मैटर वो गैस है, डजंट मैटर वहां पे वैक्यूम है, मतलब नो मीडियम है, मतलब it can travel in all medium, it can travel in all medium. भाई ऑल मीडियम, ऑल मीडियम बोले तो तुम्हारा ऑल मीडियम के अंदर क्या क्या आ जाता है, सॉलिड, लिक्विड, गैस और वैक्यूम। वैक्यूम में भी ये ट्रैवल कर सकते हैं। ओके, और ये जब ट्रैवल करते हैं तो ये किस स्पीड से ट्रैवल करते हैं, ये ट्रैवल करते हैं with a speed of light. Okay, they travel, they travel with a speed of, speed of light. And what is the speed of light? Speed of light सबको पता है, that is nothing but c is equals to 3 into 10 raised to 8 meter per second. और ये कहां से आता है, ये इस फॉर्मूले से आता है, that is 1 by under root mu naught into epsilon naught. Okay, ये वैक्यूम के लिए फॉर्मूला है। ये किसके लिए है, वैक्यूम के लिए फॉर्मूला। अगर मान लो किसी मीडियम में ट्रैवल कर रहे हैं ये, तो किसी मीडियम के लिए यही फॉर्मूला क्या हो जाता है, that is c is equals to, not c, because c हम लोग बेसिकली रिप्रेजेंट करते हैं वैक्यूम के लिए, v is equals to 1 by under root mu into epsilon naught, not not. Okay, ये जो म्यू नॉट है, एप्सिलॉन नॉट है, ये है permeability in a vacuum, it is a permittivity in vacuum. But अगर किसी मीडियम की बात हो तो ये हो जाएगा परमिटिविटी वैक्यूम में, परमिएबिलिटी, परमिटिविटी मीडियम में और परमिटिविटी मीडियम में, मतलब दोनों मीडियम की बात हो रही है, ये दोनों मीडियम के हैं और ये दोनों के दोनों वैक्यूम में है। ये कोई भी एक्स वाई जेड मीडियम हो सकते हैं। Okay, any medium, any medium.
इसलिए अगर तुम देखोगे तो भाई वैक्यूम में इनकी जो स्पीड होती है वो अप्रोक्सीमेटली इतनी होती है, बट जैसे ये किसी मीडियम में जाते हैं तो कम हो जाती है, क्योंकि उसकी भाई परमिटिविटी बढ़ जाती है थोड़ी सी। ओके, परमिटिविटी बढ़ जाएगी तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो स्पीड क्या हो जाएगा, थोड़ा सा कम हो जाएगा। ओके, नहीं तो ये जनरली स्पीड ऑफ लाइट से ट्रैवल करते हैं। When I am, uh, telling कि स्पीड ऑफ लाइट से ट्रैवल करते हैं तो speed of light is nothing but the actual speed of light, it is a, uh, like, uh, limit of the, uh, body. कोई भी बॉडी इससे ज्यादा तेज नहीं चल सकती, that's why it is called as speed of light. Speed of light का मतलब ऐसा नहीं कि लाइट की स्पीड, ना ना ना, स्पीड ऑफ लाइट का मतलब यह है कि भाई कोई भी बॉडी इससे ज्यादा स्पीड नहीं, मतलब ये यूनिवर्सल, यूनिवर्स की एक स्पीड लिमिट है भाई, यूनिवर्स में कोई भी पार्टिकल इससे ज्यादा तेज नहीं जा सकता, इसलिए उसको बोलते हैं स्पीड ऑफ लाइट। ऐसा नहीं कि स्पीड ऑफ लाइट बोला तो ये लाइट की स्पीड है, ना ना, लाइट की स्पीड भी यही है, बट स्पीड ऑफ लाइट बोल रहे हैं तो भाई ये यूनिवर्सल का यूनिवर्स, जो यूनिवर्स है उसमें कोई भी जो पार्टिकल है वो इससे तेज नहीं जा सकता। क्लियर, बात समझ में आ रही है एवरीवन? पक्का? These are the properties. Okay, ये कुछ प्रॉपर्टीज हैं। हम लोग देखने जाए तो यहाँ पे जो इंटेंसिटी है वो किस पे डिपेंड रहेगा भाई, वो डिपेंड रहेगा तुम्हारी intensity of electric field and intensity of magnetic field. Okay भाई, intensity is depend on the intensity of electric and magnetic field. Okay, जो इंटेंसिटी है वेव की वो मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिक फील्ड के दोनों के इंटेंसिटी पे डिपेंड रहेगी। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है वो शो करता है, okay, property of superposition of wave. Superposition of wave क्या होता है मैंने थोड़ा सा बताया हुआ है कहां पे, साउंड वाले चैप्टर में, वहां पे हम लोग ने थोड़ा सा डिस्कशन किया हुआ है, बट एक्चुअल में सुपरपोजिशन की कहानी हम लोग को कहां देखने मिलेगी, ट्वेल्थ में देखने मिलेगी। ओके, तो ईएम वेव भी जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या करता है, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत प्रॉपर्टी शो करता है, थोड़ा बहुत मतलब, पूरा प्रॉपर्टी शो करता है superposition of wave. Okay, superposition of wave valid है इसके लिए, याद रखना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के लिए वो चीज वैलिड है। क्लियर, बात समझ आ रहा है? So these are the some properties of electromagnetic wave. ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की कुछ प्रॉपर्टीज हैं जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बताता है। ओके, नेक्स्ट जो कहानी है दैट इज द इंपॉर्टेंट कहानी, दैट इज द मेन कहानी ऑफ that movie. ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का ये सबसे बेहतरीन मूवी है, सबसे बेहतरीन पार्ट है। ओके, सो इसको बोलते हैं electromagnetic spectrum. What is electromagnetic spectrum? So it is a range, okay, it is a range of, uh, like बहुत सारे वेवलेंथ का रेंज है, उसको बोलते हैं हम लोग स्पेक्ट्रम। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पेक्ट्रम। मतलब ये पूरा का पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, यहां से लेके यहां तक पूरा का पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। ओके, यहां से चालू होता है that is gamma ray, X ray, UV, visible. यहां पे जो है ये विजिबल लाइट है, ये क्या है, ये विजिबल लाइट है तुम्हारा व्हाइट लाइट, जिसको तुम लोग विबग्योर से नाम के जानते हो ना, विबग्योर।
तो ये तुम्हारा बेसिकली ये तुम्हारा विबग्योर है, विजिबल लाइट है ये तुम्हारा। ओके, उसके बाद आता है तुम्हारा इंफ्रारेड, फिर आता है माइक्रोवेव, फिर आता है रेडियो वेव, फिर आता है लॉन्ग रेंज वेव। ओके, तो ये सारा का सारा जो वेवलेंथ है इसको जब हम क्लब अप करते हैं तो इसको एक साथ बोला जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। क्या बोला जाता है? Electromagnetic spectrum. अब अगर हम लोग स्टार्ट करें तो यहाँ पे जो गामा रेज है ना, इनका जो वेवलेंथ है वो बहुत छोटा है। ओके, यहाँ पे सबसे छोटा वेवलेंथ देखने मिलेगा और जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे यहाँ पे वेवलेंथ सबसे ज्यादा मिलेगा। एट द सेम टाइम जो फ्रीक्वेंसी है वो यहाँ पे सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी है, मतलब इसकी जो एनर्जी होती है वो बहुत ज्यादा होती है गामा रेस की। अब जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ना चालू करते हैं तो भाई फ्रीक्वेंसी क्या होने लगती है, फ्रीक्वेंसी डिक्रीज होने लगती है। ओके, सो अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे तुमको जो वेवलेंथ देखने मिलेगा, अगर यहाँ पे ये एंड पे अगर तुमको जो वेवलेंथ देखने मिलता है वो ten raise to minus fifteen metre के आसपास देखने मिलता है। ओके, और यही जब हम लोग आगे आ जाते हैं तो यहाँ पे जो तुमको वेवलेंथ देखने मिलता है वो फ्यू मीटर्स देखने मिलता है, मीटर्स में वो वेवलेंथ आ जाता है, याद रखना। Okay, few metres wavelength, lambda पांच मीटर, छह मीटर, सात मीटर, ऐसा ऐसा वेवलेंथ आ जाता है। फ्रीक्वेंसी की बात करें तो यहां पे जो फ्रीक्वेंसी होती है वो लगभग ten raise to minus twenty के आसपास होती है हर्ट्ज, और यहां आते आते वो फ्रीक्वेंसी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। यहां आते आते वो जो फ्रीक्वेंसी है वो बहुत, बोलते हैं ना, बहुत ज्यादा, ये ट्वेंटी है, plus twenty, okay, not minus twenty, plus twenty, okay. और ये प्लस ट्वेंटी से अठारह, बीस, अठारह से फिर सत्रह, सोलह, पंद्रह, और यहां तक आते आते वही frequency ten raise to five, ten raise to three में हो जाती है। Okay, ten raise to three से लेकर टेन रेस टू फाइव तक वो फ्रीक्वेंसी हो जाती है। तो यहां पे वो फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है और यहां आते आते वही फ्रीक्वेंसी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। ओके, सो अगर हम लोग बात करें भाई डिटेलिंग, अगर हम लोग बात करें एक एक वेव की, तो ऑलरेडी तुम्हारे टेक्स्ट बुक में अगर तुम लोग देखोगे तो बहुत बेहतरीन तरीके से समझाया गया है, बहुत सारा पॉइंट वहां पे मेंशन किया गया और सारा का सारा थियोरेटिकल टॉपिक है। बट हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक एक लेंगे और एक एक को समझने की कोशिश करेंगे, डिटेल में बात करने की कोशिश करेंगे। तो let us talk about the gamma rays. Okay, gamma rays अगर हम लोग देखने जाए तो गामा रेज कहां निकलता है, गामा रेज फॉर्म होता है जब there will be a radioactive decay होता है। ओके, हम लोग पढ़ेंगे न्यूक्लियस चैप्टर है ट्वेल्थ में, वहां पे रेडियो एक्टिव डीके पढ़ेंगे, या फिर तुमने कहीं केमिस्ट्री में पढ़ा होगा या फिर कहीं लोअर स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा रेडियो एक्टिव डीके। तो जब रेडियो एक्टिव डीके होता है तो तुम्हारा जो न्यूक्लियस है ना वो पेरेंट न्यूक्लियस में से निकलता है। जब पेरेंट न्यूक्लियस में से वो न्यूक्लियस निकलता है, डॉटर न्यूक्लियस, तो ड्यूरिंग दिस प्रोसेस एक ट्रेमेंडियस अमाउंट ऑफ एनर्जी निकलती है and that tremendous amount of energy is in the form of gamma ray. वो जो एनर्जी निकल रही है वो किस फॉर्म में निकल रही है, वो निकल रही है गामा रे के फॉर्म में। ओके, सो गामा रे वहां से प्रोड्यूस होता है। इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो बहुत ज्यादा होता है, इसका जो वेवलेंथ होता है वो सबसे कम होता है। क्लियर?
गामा रेस के यूजेस की बात करें तो कहां कहां काम आता है भाई? तुमको पता है कैंसर के ट्रीटमेंट में काम आता है ये, ये सुनो, जो कैंसर का ट्रीटमेंट होता है वहां पे गामा रेडिएशन काम आता है। ओके, उस सेल को मारने के लिए काम आता है, जो तुम्हारे कैंसर सेल्स है उनको मारने के लिए काम आता है गामा रेडिएशन। ओके, अगर कहीं पे भी तुमको आ, किसी ग्रेन को, ओके, ग्रेन को डिसइंफेक्ट करना है, मतलब जर्म्स के टर्म में, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के टर्म पे, तो हम लोग वहां पे गामा रेज यूज करते हैं। तो there are बहुत सारे यूज हैं गामा रेडिएशन के, ऐसा नहीं है। हाँ, ह्यूमन हेल्थ को बहुत ज्यादा हार्मफुल है। ओके, जो गामा रेज होती है वो ह्यूमन हेल्थ को, लिविंग सेल्स को बहुत ज्यादा हार्मफुल है, याद रखना। ओके, ये इतना स्ट्रांग है कि ये तुमको पेनिट्रेट कर सकता है। ओके, ये एक वॉल को पेनिट्रेट कर सकता है। ओके, ये इतना ज्यादा स्ट्रांग है, इसके पास इतनी ज्यादा एनर्जी है ना, क्योंकि फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है। अब फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है तो भाई ये बहुत ज्यादा एनर्जी से पेनिट्रेट कर सकता है, तो ये तुमको पेनिट्रेट कर सकता है, याद रखना। Okay, gamma rays human health के लिए बहुत खराब है, लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए बहुत खराब है। ओके, नेक्स्ट वेव की बात करें तो next wave is nothing but x-ray. भाई एक्सरे तुमको पता है एक्सरे कहां से प्रोड्यूस होता है? जब दो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन बम्बार्ड होते हैं, दो एटम बम्बार्ड होते हैं, तो ड्यूरिंग that bombard क्या होता है, एक रे निकलता है, and that ray is nothing but x-ray, that ray is nothing but x-ray. X-ray का कहानी तुमको पता होगा, मुझसे बेहतरीन तरीके से तुमको पता होगा कि भाई एक्सरे को जब खोजा गया था तो इंटेंशनली नहीं खोजा गया था। ओके, कुछ करना और चाहते थे और खोज गया, मतलब आ, खोज हो गई किसकी, एक्सरेज की। तो वो कहानी हम लोग फिलहाल अभी यहां नहीं सुनेंगे, वो कभी बाद में सुनाऊंगा, बहुत अच्छी कहानी है वो भी। तो एक्सरे की अगर हम लोग बात करें तो भाई जो वेवलेंथ है वो इससे थोड़ा सा ज्यादा है, मतलब गामा रे से थोड़ा सा ज्यादा है। इसका जो वेवलेंथ का रेंज है वो रेस्ट टू लाइक मान लो कि वो बारह और तेरह के आसपास है, बट फ्रीक्वेंसी इससे थोड़ी सी कम है, ज्यादा कम नहीं है, इससे अठारह, टेन रेस टू एटीन के आसपास एक्सरे की फ्रीक्वेंसी है। एक्सरे कहां पे काम आता है भाई? सबसे ज्यादा काम आता है एक्सरे तुम्हारे मेडिकल पर्पस में, तुम्हारे मेडिकल इसमें हॉस्पिटल्स में। भाई कभी भी बोन टूट जाता है तो भाई हम लोग एक्सरे कराते हैं कि नहीं कराते हैं? तो वो एक्चुअल में क्या हो रहा है भाई, वहां से बहुत एनर्जी निकल रही है, बहुत एनर्जी का वेव निकल रहा है। अब वेव क्या होता है बाकी स्किन को पेनिट्रेट कर लेता है, बट जो हार्ड मटेरियल है लाइक मैग्नीशियम, क्योंकि हमारा जो बोन है वो मैग्नीशियम और कैल्शियम से बना हुआ है, उनको वो पेनिट्रेट नहीं कर पाता है। तो जब उनको पेनिट्रेट नहीं कर पाता है तो जहां पे ब्रोक हुआ है ना, जहां पे भाई हमारा हड्डी टूटा है, वहां से वो पेनिट्रेट कर देता है। वहां से जब पेनिट्रेट कर देता है तो उसका इमेज फॉर्म हो जाता है, और जहां पे वो बोन सही सलामत है वहां से वो पेनिट्रेट नहीं कर पाता है। इसलिए बहुत ज्यादा मेडिकल पर्पस में एक्सरे का यूज है। इसके अलावा भी बहुत ज्यादा यूज है, डिसइंफेक्टेंट करने के लिए यूज है। ओके, तो एक्सरे भी हमको बहुत ज्यादा काम आता है। Again it is harmful for human body, भाई लिविंग सेल के लिए हार्मफुल है, तो ज्यादा टाइम तक हम लोग बोलते हैं ना एक्सरे के सामने नहीं रख सकते। लाइक तुम लोग ने सुना रहेगा, जब तुम कभी एक्सरे कराने जाओ तो तुम लोग ने सुना रहेगा कि भाई ज्यादा टाइम तक एक्सरे के सामने नहीं रहना है, क्योंकि अपने को वो हेल्थ खराब कर सकता है। ओके, तुम लोग ने ये भी सुना रहेगा कि भाई प्रेग्नेंट वुमेन का कभी एक्सरे नहीं लिया जाता, क्योंकि भाई जो ये है चाइल्ड है उसको भी इफेक्ट गिरता है। तो ये सब चीजें हैं जो अपने को प्रिकॉशन लेना है एक्सरे के लिए। ओके, अब बात करते हैं यूवी। भाई यूवी की जो फ्रीक्वेंसी है वो थोड़ा एक्सरे से कम रहेगा और वेवलेंथ थोड़ा सा बढ़ जाएगा। देखो जैसे मैंने बताया ना, जैसे हम लोग यहां से यहां मूव करेंगे वेवलेंथ बढ़ता जाएगा और फ्रीक्वेंसी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। जैसे हम लोग यहां से यहां मूव करेंगे वेवलेंथ बढ़ता जाएगा, फ्रीक्वेंसी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। ओके, यूवी की बात करें that is ultraviolet ray, और अल्ट्रावायलेट रे कहां निकलती है पता है तुमको, सन। ओके, सबसे बेहतरीन सोर्स है यूवी रेडिएशन का, यूवी रेस का सबसे बेहतरीन सोर्स है तुम्हारे पास क्या, सन। ओके, अब ये जो सन है भाई वो क्या करता है, यूवी रेस छोड़ता है। अब यूवी रेस छोड़ता है तो यूवी रेस कहां कहां नुकसान करती है, कहां कहां फायदा करती है। देखो नुकसान तो ऑब्वियसली तुमको पता है भाई, स्किन कैंसर होने का चांसेस होता है। ओके, सो वो सब नुकसान है यूवी रेस के, जो कि तुमको पता है। कहां कहां काम आता है यूवी रेस, तो भाई तुम लोगों को पता होगा जो सर्जिकल इक्विपमेंट होते हैं ना, जो सर्जिकल इक्विपमेंट होता है ना उसको सैनिटाइज करने के लिए काम आता है। तुम्हारे जो डॉक्टर्स होते हैं ना, वो कैची हो गया या फिर जो भी उनके ब्लेड हो गया, जो भी हो गया, तो जब कोई भी ऑपरेशन हो जाता है ना तो उनको सिर्फ धुला नहीं जाता है, उनको धोते साफ तो करते हैं बट उसके बाद उसको यूवी चैम्बर में रखते हैं। ओके, तुम लोग ने देखा रहेगा, या फिर तुम लोग डेंटिस्ट के पास गए होगे तो उसके पास एक यूवी चैम्बर रहता है, यस ना, जहां पे वो अपना सारा इंस्ट्रूमेंट रख देता है, जिसकी वजह से वो क्या हो जाते हैं, डिसइंफेक्टेंट हो जाते हैं या फिर वो सैनिटाइज हो जाते हैं, तो वहां पे काम आता है, याद रखना। ओके, यूवी रेडिएशन वहां पे काम आता है। नेक्स्ट जो कहानी है, नेक्स्ट जो छोटा सा तुम लोग देखोगे ना, ये छोटा सा स्पेक्ट्रम देखोगे तो ये छोटा सा स्पेक्ट्रम अपने आप में यूनिक है, because it is called as visible light spectrum. इसको अलग से कहानी है, that is called as visible light spectrum. Okay, it is called as visible light spectrum. ये हमारा विजिबल लाइट स्पेक्ट्रम है, जिस लाइट को हम देख सकते हैं, मतलब आप मुझे देख रहे हो, मैं आपको देख रहा हूं, मैं कैमरे में देख रहा हूं, आप इस बॉटल को देख रहे हो, इस पेन को देख रहे हो, इस मार्कर को, जिस चीज को तुम देख रहे हो ना वो इसकी वजह से देख रहे हो। This is called as visible light spectrum, that is VIBGYOR, तुमको पता है। Okay, it start from violet और आर, इसलिए हम बोलते हैं कि भाई वॉयलेट का जो ये होता है वेवलेंथ होता है वो कम होता है, बट are का जो वेवलेंथ होता है वो ज्यादा होता है, इसीलिए वॉयलेट ज्यादा स्कैटर्ड होता है बट are उतना ज्यादा स्कैटर्ड नहीं होता। भाई इसका बेंडिंग बहुत ज्यादा है बट are का बेंडिंग ज्यादा नहीं है, क्योंकि इसके पास वेवलेंथ ज्यादा है और इसके पास वेवलेंथ कम है। Okay, this is nothing but a visible light spectrum. ये हमारा एक विजिबल लाइट स्पेक्ट्रम है। अगर तुमको याद होगा तो हम लोग ने ऑप्टिक्स में पूरा का पूरा कहानी देखा है डिस्पर्जन का। ओके, नेक्स्ट उसके बाद बढ़े तो उसके बाद आता है तुम्हारा आईआर, इंफ्रारेड। ओके, देखो विजिबल लाइट के इस तरफ this is harmful for the human, इस तरफ भाई उतना हार्मफुल नहीं है ह्यूमन के लिए, याद रखना। ये वाली जो रेज है वो ह्यूमन के लिए, विजिबल के बाद जो रेज है वो ह्यूमन के लिए हार्मफुल नहीं है, याद रखना, लिविंग सेल के लिए उतना हार्मफुल नहीं होती। नेक्स्ट कहानी आता है इंफ्रारेड रेडिएशन। भाई इंफ्रारेड रेडिएशन हमको कहां से मिलता है? जो भी हॉट बॉडीज होती है ना, गर्म बॉडीज होती है, वो क्या करती हैं, एमिट करती हैं इंफ्रारेड रेडिएशन। ओके, लाइक अगर तुम देखोगे तो हम लोग ह्यूमन भी हॉट ब्लड है ना भाई, यहां से हम भी क्या करते हैं कि रेडिएशन एमिट करते हैं। हम भी क्या करते हैं, अगर तुम देखोगे, अगर इंफ्रारेड गॉगल लगा के देखोगे तो आ, मेरे अंदर से भी रेडिएशन निकलता हुआ दिखेगा। मतलब कोई भी अगर हॉट बॉडी है, कहीं पे अगर गर्मी है तो ऑब्वियसली वो क्या करेंगे, वो इंफ्रारेड रेडिएशन यूज करेंगे। इंफ्रारेड रेडिएशन कहां कहां काम आता है, तो सबसे पहला तुम्हारा टीवी रिमोट, एसी रिमोट, जो भी तुम्हारा रिमोट वाला सिस्टम है ना, उसके अंदर इंफ्रारेड रेडिएशन काम आता है। ओके, बहुत बेहतरीन तरीके से काम आता है इंफ्रारेड रेडिएशन। और इंफ्रारेड रेडिएशन कहां काम आता है मालूम है क्या? ये भी मेडिकल स्टडी में बहुत ज्यादा काम आता है। मान लो कि अगर तुम्हारा कोई बॉडी पार्ट है जो फंक्शनिंग नहीं कर रहा है, मान लो किडनी हो गया, लंग्स हो गया, ओके, अब ये फंक्शनिंग नहीं कर रहा है, तो हम क्या करते हैं, हम इंफ्रारेड रेडिएशन से देखते हैं अगर ये खराब हो गया रहेगा, मान लो कि लंग्स मेरा खराब हो गया या फिर फंक्शन अच्छे से नहीं कर रहा है, तो वो उतना अमाउंट ऑफ हीट नहीं एमिट करेगा जितना अमाउंट ऑफ हीट उसको पहले एमिट करना चाहिए था। मतलब जब वो स्वस्थ लंग था तो उसको बहुत अच्छे से हीट एमिट करना चाहिए था, बट वो स्वस्थ नहीं है भाई, वहां पे कुछ खराबी है, तो उसकी वजह से वो उतना हीट एमिट नहीं करेगा, उसकी वजह से हम डिटेक्ट कर लेते हैं। ओके, वहां पे हम डिटेक्ट कर लेते हैं कि भाई वो खराब लंग्स है या सही लंग्स है। ओके, तो बॉडी पार्ट का अगर कोई बड़ा बॉडी पार्ट का हमको रिसर्च करना रहता है तो हम लोग वहां पे इंफ्रारेड रेडिएशन यूज करते हैं। क्लियर, बात समझ में आ गया। Next is your microwave. Okay, microwave कहां से मिलता है भाई? There is a crystal, उस क्रिस्टल का नाम मेरे को याद नहीं, वो के से स्टार्ट होता है क्रिस्टल, वो देख लेना क्या है। ओके, मेरे को नाम याद था बट मैं भूल गया, तो तुम लोग देख के कमेंट करके मेरे को बता देना सर ये था। ओके, तो मेरे को याद आ जाएगा। वो क्लिस्टर, उससे वो वो जो ट्यूब होता है ना, क्लिस्ट्रॉन ट्यूब था या फिर कुछ तो के से नाम था, वो ट्यूब से क्या होता है, माइक्रोवेव निकलते हैं। माइक्रोवेव कहां पे काम आता है? तुम्हारे माइक्रोवेव ओवन जो है, तुमको पता है भाई माइक्रोवेव ओवन में ये चीज काम आती है, माइक्रोवेव। ओके, उसके बाद तुम्हारा रेडियो वेव है भाई, रेडियो वेव। अब रेडियो वेव की क्या हो रही है, अब धीरे धीरे देखो फ्रीक्वेंसी कम हो रही है, वेवलेंथ बहुत ज्यादा हो रही है। अब वेवलेंथ बढ़ रही है ना, तो धीरे धीरे अब हम इसको क्या करते हैं, कम्युनिकेशन में यूज करते हैं। जो तुम्हारा रेडियो वेव है ना, वो कम्युनिकेशन के लिए यूज किया जाता है, because हम लोग इसका वेवलेंथ ज्यादा है ना, तो इसको हम लोग लॉन्ग डिस्टेंस के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, ट्रांसमिट कर सकते हैं। भाई यहाँ पे वेवलेंथ बहुत कम है तो ये सारा चीज कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकता, क्योंकि ये सबका वेवलेंथ बहुत कम है, वेवलेंथ बहुत कम है तो इसको हम लोग ट्रांसमिट कर ही नहीं सकते। बट इसका वेवलेंथ अच्छा खासा है, रेडियो वेव का वेवलेंथ अच्छा खासा है, तो हम लोग इसको कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं। तुम्हारा टेलीकम्युनिकेशन हो गया, तुम्हारा टेलीविजन हो गया, तुम्हारा रेडियो हो गया, तो ये सारे चीज के लिए हम लोग रेडियो वेव यूज करते हैं। At the same time next अगर हम लोग आगे जाएं तो रेडियो वेव से भी बड़े जो वेव होते हैं that is called long range wave. Okay, ये भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए। ओके, मतलब जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ते जाता है वैसे वैसे हम लोग उसका वेवलेंथ बढ़ाते जाते हैं। तो जो भी लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन है वो सारा का सारा लॉन्ग वेव, इसमें लॉन्ग रेंज वेव में यूज होता है। ओके, क्लियर, बात समझ आ गई, समझ में आया सबको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम? ओके, एक एक करके हम लोग ने डिस्कस किया कि भाई क्या होता है गैमा, क्या होता है एक्सरे, क्या होता है यूवी, क्या होता है विजिबल लाइट, क्या होता है इंफ्रारेड, क्या होता है माइक्रोवेव, रेडियो वेव और long range wave. Okay, clear. तो अगर कहीं पे शॉर्ट नोट आता है कि भाई एक्सप्लेन करो ये, तो सबसे पहले भाई उसका फ्रीक्वेंसी क्या है, वेवलेंथ क्या है, कहां से प्रोड्यूस होता है, क्या एडवांटेजेस है, क्या डिसएडवांटेजेस है, क्या एप्लीकेशन है, ये पांच छह पॉइंट लिख दो, you will get the marks. Okay, इस चीज की गारंटी है। समझ में आया सबको एवरीवन? पक्का? चलो आगे बढ़े। तो next is your वेव प्रोपोगेशन, भाई कैसे वेव को ट्रांसमिट किया जाता है। जैसे हम लोग ने पढ़ा कि लास्ट का जो तुम्हारा रेडियो वेव है और जो तुम्हारा हाई रेंज वेवलेंथ वाला जो वेव है, ये जो दो वेव हैं, ये ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला पार्ट यूज होता है कम्युनिकेशन के लिए। ओके, ये वाला जो पार्ट है वो यूज होता है कम्युनिकेशन के लिए। तो कम्युनिकेशन के लिए कैसे इसको प्रोपोगेट करते हैं, ओके, कैसे इसको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट करते हैं, वो चीज यहां पे हमको देखना है। ओके, तो बेसिकली अगर हम लोग बात करें प्रोपोगेशन ऑफ वेव में, तो तीन तरह के प्रोपोगेशन होते हैं। एक होता है ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन, एक होता है ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन, दूसरा होता है तुम्हारा स्पेस वेव प्रोपोगेशन और तीसरा होता है तुम्हारा स्काई वेव प्रोपोगेशन। तो एक एक करके हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन की बात कर लेते हैं। तो मान लो कि यहां पे तुम्हारा अर्थ है और मान लो ये तुम्हारा एंटीना है, मान लो ये तुम्हारा ट्रांसमिटिंग एंटीना है और एक रिसीविंग एंटीना है। तो ये तुम्हारे पास ट्रांसमिटिंग एंटीना है, ये तुम्हारा ट्रांसमिटिंग एंटीना है और ये तुम्हारा रिसीविंग एंटीना है। तो ग्राउंड वेव में क्या होता है भाई, डायरेक्टली क्या होता है, ट्रांसमिटिंग एंटीना से डायरेक्टली, ओके, ये होता है, ट्रांसमिट होता है, ओके, या फिर आफ्टर रिफ्लेक्शन ऑफ ग्राउंड, या फिर after reflection of ground, okay, this is why it is called as ground wave propagation. Okay, अब ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन में क्या है, डायरेक्ट रिफ्लेक्शन हो रहा है, मतलब ट्रांसमिटिंग एंटीना से डायरेक्टली किसके पास जा रहा है, रिसीविंग एंटीना के पास जा रहा है, और कहां से जा रहा है, ग्राउंड से टकराने के बाद जा रहा है। कहां से जा रहा है, ग्राउंड से टकराने के बाद जा रहा है। ओके, अब ये जो बात है ना, ये जो बात है, ये ज्यादा दूर तक नहीं कर सकते, मतलब ये जो प्रोपोगेशन है हम लोग ज्यादा दूर तक नहीं कर सकते। तो इसके लिए जो कम वेवलेंथ के जो होते हैं ना, लगभग कम फ्रीक्वेंसी, मतलब लगभग हम लोग देखने जाएं तो लेस देन टू मेगाहर्ट्ज, ये जो लेस देन टू मेगाहर्ट्ज वाली जो फ्रीक्वेंसी है ना, वो हम लोग इसके थ्रू प्रोपोगेट कराते हैं, मतलब इसको ज्यादा दूर तक प्रोपोगेट नहीं करा सकते। ओके, क्या होता है भाई, एनर्जी लॉस होती है जब ये ट्रैवल होता है तो अर्थ क्या करता है भाई, इसका एनर्जी अब्सॉर्ब कर लेता है, तो मतलब कहीं ना कहीं एनर्जी लॉस होती है, और एनर्जी लॉस होती है तो ये डेड हो जाता है। ओके, तो इसको हम लोग लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसमिशन के लिए इस्तेमाल नहीं करते। ओके, इसको हम लोग उसी वेव के लिए इस्तेमाल करते हैं जिसका वेवलेंथ क्या है, टू मेगाहर्ट्ज से कम है। ओके, बात समझ आ रही है। इसको हम लोग लोकल ब्रॉडकास्टिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, जो तुम्हारा लोकल मैच हो गया या फिर लोकल कोई न्यूज चैनल हो गया या फिर लोकल कोई तुम्हारे पास स्पोर्ट्स चैनल है जो लोकली तुम्हारा क्या कर रहा है, ब्रॉडकास्ट कर रहा है, ओके, लाइव टेलीकास्ट कर रहा है, उसके लिए हम लोग यूज करते हैं ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन। क्लियर, बात समझ आ रहा है? What is ground wave propagation? By transmitting antenna से क्या होता है, सिग्नल निकलता है, किसके पास जाता है, रिसीविंग एंटीना के पास जाता है, आफ्टर रिफ्लेक्टिंग फ्रॉम किससे, ग्राउंड से, ग्राउंड से रिफ्लेक्ट होकर वो जाता है, इसलिए उसको बोलते हैं ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन। क्या बोलते हैं, ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन। ओके, इसको आ, अगर हम लोग देखने जाएं तो बेसिकली ज्यादा दूर तक अगर मेरे को बहुत प्रोपोगेट करना है, बहुत दूर तक प्रोपोगेट करना है, मतलब यहां से यूएस प्रोपोगेट करना है, तो उसके लिए हम लोग कहानी लाते हैं, that is nothing but a space wave. वहां पे हम लोग स्पेस वेव की कहानी लाते हैं। ओके, स्पेस वेव क्या हो जाता है भाई, स्पेस वेव में अगर हम लोग देखने जाए तो तुम लोग कहीं से भी प्रोपोगेट करा लो, that is called as space wave. Okay, मतलब मान लो कि ये अर्थ है तुम्हारा, ये अर्थ है, मान लो ये तुम्हारा एंटीना है, मान लो अगर ग्राउंड से प्रोपोगेट करा रहे हो तो भी स्पेस वेव बोल सकते हो, डायरेक्ट प्रोपोगेट करा रहे हो तो भी स्पेस वेव बोल सकते हो, सैटेलाइट से अगर तुम इसको ये करा रहे हो तो भी स्पेस वेव बोल सकते हो। और मान लो तुम ओके, यहां पे तुम्हारा स्ट्रेटोस्फीयर है, अगर उससे भी तुम उसको रिफ्लेक्ट करा रहे हो तो भी उसको स्पेस वेव बोल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, मतलब यहां पे क्या है भाई, तुम्हारी जो फ्रीक्वेंसी है वो ज्यादा होती है। अगर मोर देन थर्टी हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है मेगा हर्ट्ज, तो ये फ्रीक्वेंसी को हम लोग प्रोपोगेट कराते हैं with the help of space wave propagation. Okay, with the help of space wave propagation. Okay, but अगर 30 हर्ट्ज है, 30 मेगा हर्ट्ज है, तो जनरली हम लोग क्या यूज कराते हैं, हम लोग यूज कराते हैं सैटेलाइट, क्योंकि भाई बहुत ज्यादा एनर्जी है ना, फ्रीक्वेंसी ज्यादा तो एनर्जी ज्यादा, तो हम लोग को सैटेलाइट की मदद लेनी पड़ती है, तो सैटेलाइट का मदद लेके हम लोग इसको प्रोपोगेट कराते हैं। अब इसमें सबसे बड़ा फैक्टर है तुम्हारे एंटीना का। यहाँ पे एंटीना का बहुत बड़ा रोल है, मतलब जितना ज्यादा तुम एंटीना का हाइट रखोगे उतना ही तुम इसको बहुत अच्छे तरीके से प्रोपोगेट करा सकते हो। जैसे मान लो कि अगर यहाँ पे अर्थ है, ये मान लो ये अर्थ है, यहां पे एक एंटीना है ऐसा। अब यहां से देखो डायरेक्ट प्रोपोगेशन हो रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहां से डायरेक्ट प्रोपोगेशन हो रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं, बट यहां से डायरेक्ट प्रोपोगेशन नहीं हो सकता ना, बिकॉज बीच में अर्थ आ जाएगा, सर्कुलर सरफेस है ना, तो बीच में अर्थ आ जाएगा तो बहुत लफड़े वाली बात है। तो अगर तुमको डायरेक्ट प्रोपोगेशन कराना है तो you have to maintain some height. Okay, you have to maintain some height of that uh, antenna, and that height of an antenna that uh, uh, is given by, वो जो रेंज है वो गिवन है, that is under root two R H. Okay, मतलब अगर तुम्हारा हाइट इतना है तो उसके हिसाब से तुम लोग इतने डिस्टेंस तक उसको प्रोपोगेट करा सकते हो, where D is nothing but a range, भाई कितने रेंज तक उस, तुम उसको प्रोपोगेट करा रहे हो, R is nothing but a radius of the earth जो कि तुमको पता होता है, and h is nothing but a height of that antenna, height of antenna. Okay, so ये फॉर्मूला है, that is d is equals to under root two R H. मतलब अगर तुमको अगर हाइट पता है भाई कि इस एंटीना का हाइट इतना है तो तुम लोग उसको इतने रेंज तक, इतने रेंज तक उसको क्या कर सकते हो, प्रोपोगेट कर सकते हो। उसके बाद तुमको दूसरा एंटीना लगाना पड़ेगा, नहीं तो वो डेड हो जाएगा। ओके, तो वहां पे हम लोग क्या करते हैं, वहां पे हम लोग दूसरा एंटीना यूज करते हैं। Clear, that is called as repeaters. क्या होता है रिपीटर्स? कम्युनिकेशन वाले पार्ट में हम लोग देखेंगे, जैसे मैंने बताया कि भाई नेक्स्ट जो वीडियो बनेगा वो कम्युनिकेशन पार्ट का बनेगा। ओके, क्लियर, बात समझ में आ गई everyone? So these are the formula. Okay, ये फॉर्मूला के हिसाब से चलते हैं। मतलब मान लो कि अगर 10 मीटर हाइट है तो 10 मीटर हाइट के हिसाब से भाई कितना रेंज बनेगा वो हम लोग इससे कैलकुलेट करते हैं। क्लियर, तो नोट डाउन कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है।
ओके, या फिर हम लोग हाइट भी निकाल सकते हैं कि अगर मेरे को इतने रेंज तक, अ, ये करना है, क्या बोलते हैं इसको, प्रोपोगेट करना है, तो कितना हाइट होना चाहिए वो भी हम लोग यहां से कैलकुलेट कर सकते हैं। समझ में आ गया? क्लियर? स्पेस वेव समझ में आया? Okay, next story is a sky wave. Okay, next क्या है तुम्हारा? Sky wave. अब स्काई वेव क्या होता है भाई? स्काई वेव डायरेक्टली रिफ्लेक्ट कराता है स्काई से। तुम्हारा जो आइनोस्फीयर होता है ना, मान लो कि ये तुम्हारा अर्थ है, मान लो ये तुम्हारा ट्रांसमिटिंग एंटीना है, और मान लो ये तुम्हारा रिसीविंग एंटीना है, और मान लो ये तुम्हारा आइनोस्फीयर है। ओके, तुमको पता है ना भाई एटमॉस्फेयर में अलग-अलग लेवल्स हैं। Okay, stratosphere, ionosphere, mesosphere, exosphere, तो ये सारे लेवल्स हैं। तो यहां पे ये आइनोस्फीयर है। तो आइनोस्फीयर से अगर मान लो तुम्हारा जो सिग्नल है, वो जो तुम्हारा वेव है, अगर वो आइनोस्फीयर से रिफ्लेक्ट होकर रिसीविंग एंटीना के पास जा रहा है, तो इस प्रोपोगेशन को क्या बोलते हैं? इस प्रोपोगेशन को बोलते हैं स्काई वेव प्रोपोगेशन। क्या बोलते हैं? Sky wave propagation. और इसके अंदर लगभग 3 मेगाहर्ट्ज से लेके 30 मेगाहर्ट्ज तक की जो फ्रीक्वेंसी रहती है ना, वो हम लोग क्या करते हैं? प्रोपोगेट कराते हैं। इतनी फ्रीक्वेंसी को हम लोग प्रोपोगेट कराते हैं। तो what is sky wave propagation? By sky wave propagation क्या होता है? When the, uh, wave from the transmitting antenna reaches to receiving antenna after the reflection from the, after the reflection from the ionosphere, then the propagation is called as sky wave propagation. तब उस प्रोपोगेशन को क्या बोला जाएगा? स्काई वेव प्रोपोगेशन बोला जाएगा। क्लियर? और इसके अंदर हम लोग कितनी फ्रीक्वेंसी को प्रोपोगेट कराते हैं भाई? 3 मेगाहर्ट्ज से लेके 30 मेगाहर्ट्ज तक। बात समझ में आया? तो ये तीन तरह के प्रोपोगेशन है हम लोग, जैसे कि ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन है, स्पेस वेव प्रोपोगेशन है एंड स्काई वेव प्रोपोगेशन है। With the help of this propagation हम लोग क्या कराते हैं, इसको हम लोग, अ, सिग्नल्स को या फिर, अ, इंफॉर्मेशन को या फिर हम लोग वेव को प्रोपोगेट कराते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई? ओके, सो आज का जो टॉपिक है वो बहुत मजेदार टॉपिक हुआ, बराबर। आज हम लोग ने क्या किया, सारा का सारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम वाला कहानी यहाँ पे खत्म कर दिया। अगेन I am telling कि भाई थ्योरी टॉपिक है, कहीं ना कहीं तुमको खुद से पढ़ना पड़ेगा, कहीं ना कहीं खुद से नोट्स बनाना पड़ेगा। ओके, तो वो चीज पे ध्यान रखो। तो आज हम लोग ने सारा टॉपिक कवर किया, जो भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का कहानी था वो सारा का सारा हम लोग ने कवर किया भाई, क्या करके सारा का सारा कहानी हम लोग ने ये कवर किया है। तो तुमको क्या करना है, तुमको क्या करना है, तुमको सिर्फ क्या करना है भाई, आज के आज नोट्स बनाना है खुद का, पढ़ना चालू करना है, आज के आज ही पढ़ के ये टॉपिक खत्म कर दो। ओके, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, कहीं ना कहीं खुद फील लो तब तुमको मजा आएगा। समझ में आया सबको एवरीवन? पक्का? चलो बहुत बढ़िया। तो आज का टॉपिक हम लोग यहीं पे एंड करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग कम्युनिकेशन वाला पार्ट ले लेंगे। तो जैसे हम लोग कम्युनिकेशन वाला पार्ट ले लेंगे तो वो वीडियो भी, मतलब ये चैप्टर बेसिकली खत्म हो जाएगा। इसके बाद हम लोग तुम्हारा सेमीकंडक्टर वाला पार्ट चालू कर देंगे। क्लियर? बात समझ में आ गया है? तो अगर तुम लोग ने यहां तक वीडियो देख लिया है तो क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना क्योंकि तुम्हारे पास नोटिफिकेशन जाए। ओके, अगर कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लो, या फिर मैंने इंस्टाग्राम का हैंडल दिया हुआ है वहां पे जाके तुमको मुझे डीएम कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.